ये सब मैं इसलिए बता रहा हूं आपको कि पश्चिमी दर्शन और सभ्यता में चीजों को अलग अलग करके देखने की टेंडेंसी है। जैसे मेडिकल साइंस की बात करें, भारत में आयुर्वेद और पश्चिम की जो एलोपैथिक मेडिकल साइंस है, एलोपैथी में आप पाएंगे कि डॉक्टर्स जो हैं वो स्पेशलाइज्ड बहुत मिलेंगे, सुपर स्पेशलाइज्ड मिल जाएंगे। जैसे डॉक्टर क्या है, ईएनटी है, तो इसने चुन लिया कि भाई मैं तीन अंगों पर काम करूंगा, मैं गला देख लूंगा, कान देख लूंगा और नाक देख लूंगा, क्योंकि ये तीनों कनेक्टेड अंग हैं, इसलिए इन तीनों पर काम कर लूंगा। एक ने कहा कि मैं थोड़ा ऊपर आंख देख लेता हूं, मैं सिर्फ आंख देखूंगा, मुझे पूरे शरीर में केवल आंख से मतलब है। ये सीधी सी बात है कि आंख को समझने के लिए पूरे शरीर की समष्टि को भी समझना ही पड़ेगा। शरीर के अन्य जो विधान है उनका असर भी आंख पे पड़ेगा ही पड़ेगा, सीधी सी बात है। कोई त्वचा विशेषज्ञ है, कोई केवल मतलब हड्डियों का विशेषज्ञ है, कोई महिलाओं का विशेषज्ञ है, कोई बच्चों का विशेषज्ञ है, सुपर स्पेशलाइजेशन। पर अब तो उसका भी अगला स्तर आया, जो आंख के विशेषज्ञ है उनमें भी कुछ कॉर्निया के ही विशेषज्ञ हैं। ये तरीका है चीजों को और सीमित रूप में देखना और उनको research करो और गहराई में जाओ। आप आयुर्वेद में किसी वैद्य से मिलेंगे तो वो ऐसा नहीं मिलेगा आपको। आप पूछेंगे जी आप कौन से विशेषज्ञ हो, कहेंगे पूरा ही हूं, आ जाओ तुम यार, हाँ, मैं पूरा ही विशेषज्ञ हूं, आओ ना तुम। फिर आप कहेंगे जी मेरे कान में दर्द है, कान में कान में कुछ नहीं होता, इधर जरा नाड़ी देखेंगे थोड़ी देर तक, फिर वो आपकी कुंडली खोल देंगे पूरी कि जो कान में दर्द है उसकी असली वजह तो ये है कि पूरे शरीर में पांच चीजें खराब चल रही हैं, लक्षण कान में आया है, सब कनेक्टेड है आपस में, कुछ भी पृथक नहीं है। कान का दर्द कान का दर्द नहीं है, ये शरीर का इम्बैलेंस है, ये शरीर के असंतुलन की एक छोटी सी अभिव्यक्ति मात्र है। अब दोनों का अपना फायदा है, एलोपैथी के फायदे तो खैर कोई खारिज कैसे कर सकता है, पर ये जो नजरिया है कि चीजों को जोड़ के देखो और एक नजरिया है चीजों को अलग अलग करके देखो, एनालिसिस यानी अलग अलग करके देखो, सिंथेसिस यानी जोड़ के देखो। तो रामस्वरूप जी का हाइपोथेसिस ये है कि जिस जमाने में पश्चिम का चिंतन साइको एनालिसिस पे चल रहा था, मन के हिस्से, सिगमंड फ्रॉइड कह रहा है मन के तीन हिस्से होते हैं, चेतन होता है, अवचेतन होता है, अचेतन होता है। लोग करें वाह वाह वाह। फिर फ्रॉइड कह रहे तीन और भी होते हैं, इड होता है, ईगो होता है, सुपर ईगो होता है।
एक ही मन लेके आए थे, उसके छह हिस्से निकले। और फिर इन सबके आपस में इंटरेक्शंस, किसका किससे क्या इंटरेक्शन होगा, इस पर सूक्ष्म चिंतन चल रहा है। इसकी तुलना में कुछ लोग, जैसे एक व्यक्ति का नाम शायद आपने सुना होगा, महर्षि रमन, उनका नाम था, रमन महर्षि सुना होगा शायद, सुना है? रमन महर्षि दक्षिण भारत के एक रहस्यवादी थे, बीसवीं शताब्दी के ही रहस्यवादी थे। रहस्यवादी भारत में खूब हुए हैं, पश्चिम में भी होते हैं, भारत में थोड़े ज्यादा है। रमन महर्षि की महानता का एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको ये दे रहा हूं कि रमन महर्षि की जब जीवनी लिखी गई, उस जीवनी की भूमिका लिखी कार्ल जुंग ने। कार्ल जुंग का नाम सुना है आप लोगों ने कभी? कार्ल युंग या कार्ल जुंग, दोनों नाम चलते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। कौन है ये व्यक्ति? मनोविश्लेषणवाद में तीन लोग माने जाते हैं, Sigmund Freud, Thomas Adler, Carl Jung. और कार्ल युंग और सिगमंड फ्रॉयड बहुत नजदीकी रहे लंबे समय तक, बाद में इनके बीच में मतभेद हो गया। मतभेद जिस चीज पे हुआ, ईश्वर के नाम पे ज्यादा हुआ। अगर आप फ्रॉइड से पूछे कि ईश्वर है या नहीं, तो फ्रॉइड कहता है कि ईश्वर एक भ्रांति है, एक मनोवैज्ञानिक बैसाखी है, साइकोलॉजिकल क्रच है, क्रच। लेकिन कार्ल युंग ने कहा कि ईश्वर एक मनोवैज्ञानिक तथ्य है, तथ्य नहीं है, मनोवैज्ञानिक तथ्य है। इसका मतलब ये नहीं कि ईश्वर होता है, वो कह रहे हैं कि ईश्वर बाहर है या नहीं मुझे नहीं पता, किंतु मनोविज्ञान के स्तर पर ईश्वर एक तथ्य है और उस ईश्वर का मन में एक तथ्य होना अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है। खूब मतभेद बढ़े, इतने बढ़े कि अंत में फ्रॉइड ने एक पत्र लिखा और कहा, मेरा ख्याल है कि अब हमारे रास्ते इतने जुदा हो गए हैं कि अब हम बात करना बंद कर देना चाहिए। तो आपको पता ही कि युंग ने क्या जवाब दिया। उसने कहा, मैं आपकी हर बात मानता आया हूं, तो मैं ये बात कैसे टाल सकता हूं। तो उसके बाद से दोनों के रास्ते जुदा हो गए। पर वो कार्ल युंग महर्षि रमन की आत्मकथा या जीवनी की भूमिका लिख रहा है और कह रहा है उसमें कि हमारा पश्चिम का पूरा साइको एनालिसिस इस व्यक्ति के मनोवैज्ञानिक व्यवहारों की तुलना में छोटा पड़ जाता है। और वो ऐसा क्या है, उसके लिए एक शब्द चलता है, साइको एनालिसिस नहीं, साइकोसिंथेसिस। साइकोसिंथेसिस वो अवस्था है जिसको ध्यान कहते हैं हम लोग ना। पश्चिम के लोग आमतौर पर ध्यान में अंश को थोड़ा कम, मतलब वो क्षेत्र में कमजोर है, और अब भारत में लोग उसी में लगे रहे, इसलिए भौतिक विकास कम हुआ। तो हमारे साइकोसिंथेसिस का क्रेज ज्यादा है। साइकोसिंथेसिस का मतलब है एक ऐसी स्थिति जब मन के सारे हिस्से मिलकर एक हो जाते हैं, न चेतन न अवचेतन न अचेतन न इड न ईगो न सुपर ईगो, संपूर्ण चेतना जो हमारी है वो एक बिंदु पर स्थिर है और चेतना के उस बिंदु में किसी प्रकार का कोई गैप। साइकोसिंथेसिस जो शब्द है इसका मतलब ये है कि चेतना के भिन्न भिन्न हिस्से भिन्न नहीं है, संपूर्ण चेतना मूलतः एक ही चेतना है, अखंड चेतना है, अविच्छेद्य चेतना है। और हम उस अखंड अविच्छेद्य चेतना के एहसास पर जाएं। और यह साइकोसिंथेसिस भारतीय परंपरा है, सांस्कृतिक अस्मिता है, जबकि साइको एनालिसिस पश्चिम की चीज है।